अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि पिक्चर्स की और picture books की ज़रूरत बच्चों को क्यों होती है। तो हमने ये सबसे पहले देखना है कि पिक्चर बुक एक्चुअली बच्चों को हेल्प आउट कैसे करती हैं। जब बच्चे शुरू शुरू में हम रीडिंग उनको सिखा रहे होते हैं और वो अभी बिगिनर रीडर्स होते हैं तो पिक्चर बुक उनको बहुत सपोर्ट करती हैं उनकी रीडिंग में, उनकी कॉम्प्रिहेंशन में, उनके फोकस को रिटेन रखने में और उनको बुक्स के साथ स्टिक अप रखने के लिए। सो इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमें समझने की है वो ये है कि पिक्चर्स बुक के अंदर पिक्चर्स यानी इलस्ट्रेशन या विजुअल्स का क्या रिलेशनशिप होता है टेक्स्ट के साथ। They have a very close relationship, वो एक्चुअली कनेक्टेड होते हैं। तो जो कुछ टेक्स्ट में लिखा होता है या वर्ड्स में लिखा होता है, पिक्चर्स उनका एक्चुअली रिफ्लेक्शन होती हैं और बड़ा क्लोज एसोसिएशन होता है। तो बच्चे जब पिक्चर्स के थ्रू वर्ड्स को एक्सप्लोर करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं तो उनमें वैरायटी ऑफ कैपेबिलिटीज़ पैदा होती हैं, Literacy Skills पैदा होती हैं, जिनको हम यहाँ देखते हैं। मिसाल के तौर पे कॉम्प्रिहेंशन, फ्लुएंसी, उनकी वोकेबलरी डेवलप होती है और उनको फंडामेंटल Literacy Skills जो हैं उनके बारे में मज़ीद स्ट्रेंथ मिलती है, उनकी कैपेबिलिटीज़ बेहतर होती हैं। पिक्चर बुक बुनियादी तौर पे जो आपके सफ़े हैं उसके ऊपर जो कुछ लिखा हुआ है उसकी तस्वीरें उसको एक ज़िंदगी देते हैं, एक लाइफ देते हैं और आप पिक्चर्स को देख के समझ सकते हैं कि इस कहानी में आगे क्या होने जा रहा है या क्या रोड मैप है इस कहानी का, हम कहाँ बढ़ रहे हैं। तो पिक्चर बुक बहुत से क्लूज़ देती है जो बिगिनर रीडर के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं उसकी इंगेजमेंट को कायम रखने के लिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपकी पिक्चर बुक हेल्प करती हैं रीडर को उसकी लैंग्वेज स्किल्स डेवलप करने में। सबसे पहले आ जाती है हमारे पास फोनोलॉजिकल अवेयरनेस। सो हमारे पास जब कहानियाँ मौजूद होती हैं तो हम उसके अंदर वर्ड्स में डिफरेंट साउंड पैटर्न्स जो हैं उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं, राइम्स को कर सकते हैं, रिदम्स को कर सकते हैं और एक्चुअली हम पिक्चर्स के थ्रू जब उन चीज़ों को देखते हैं, उन्हें पढ़ते हैं, वो एक टेम्पो प्रोवाइड करते हैं, तो बच्चों के लिए फोनोलॉजिकल अवेयरनेस को समझना, उसको प्रैक्टिस करना, उसको डेवलप करना आसान हो जाता है। पहले बच्चे बुक्स के थ्रू इसको डेवलप करते हैं, बाद में फिर वो खुद इन चीज़ों को आम ज़िंदगी में इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं और इसको कॉमनली यूज़ करना शुरू कर देते हैं। आप पिक्चर बुक आपकी और लैंग्वेज स्किल्स को कैसे डेवलप करती है, ये बुनियादी तौर पर जो आपका टेक्स्ट होता है किताब के ऊपर जो वर्ड्स होते हैं पिक्चर्स से कनेक्ट कर देती हैं और इसके थ्रू बच्चों के लिए आसान हो जाता है मीनिंग मेकिंग करना, ये समझना कि किताब में क्या हो रहा है, ये सफ़े के अंदर क्या सीन चल रहा है।
Children will look for background information और contextual cues for vocabulary development in the pictures on the page. बच्चे सिर्फ पिक्चर देख के समझ जाते हैं कि अगर वो कोई ऐसा वर्ड है जो वो नहीं पढ़ पा रहे, वो वर्ड क्या होगा, और उनको वहाँ से क्यूज़ मिल जाते हैं और उनकी वोकेबलरी इन्हांसमेंट होना शुरू हो जाती है। नंबर टू, जब उनको समझ आ जाती है कि ये वर्ड पिक्चर में ऐसे दिखता है या इसका ये मीनिंग है या इसकी ऐसी शेप और कलर है, तो ये उनकी मेमोरी में स्टैम्प हो जाती है और इस तरीके से बच्चे नई वोकेबलरी सीखते हैं और नए ऑब्जेक्ट्स का नाम सीखते हैं। सो, जब हम बच्चों के साथ picture books एक्सप्लोर कर रहे होते हैं as a parent, as a teacher, तो हमें उनसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी करने चाहिए। कैसे? Can you show me where the alligator is on the page? तो अगर पेज के ऊपर एलिगेटर है और बच्चे ने कभी एलिगेटर ज़िंदगी में रियल नहीं देखा, तो वो इमेज देख के समझ जाता है कि ऐसा एनिमल एलिगेटर ही कहलाता है और बच्चे उसको पिन पॉइंट करके कहते हैं कि ये है alligator. What letter does the word alligator start with? So इस किस्म के इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बच्चों की इंगेजमेंट को, आ, उनके फोकस को बुक के साथ रिटेन करते हैं और उनकी मीनिंग मेकिंग को आसान कर देते हैं। बच्चों जब पिक्चर बुक को देखते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो पिक्चर बुक में हमें नज़र आती है वो आती है एक ऑर्डर, एक सीक्वेंस के अंदर स्टोरी चलती है, इवेंट्स हो रहे होते हैं और उस सीक्वेंस में हम पिक्चर्स को इलस्ट्रेट करते हैं और बच्चों से डिस्कस कर सकते हैं। Sequence of events in a story, kids can practice to comprehend what they read, identify beginning, uh, what is the middle and what happened in the end. और बच्चे फिर समराइज़ कर सकते हैं कि इवेंट को कि वो किस सीक्वेंस में आए हैं, किस ऑर्डर में आए हैं पूरी कहानी के। तो बच्चों के अंदर ये कॉम्प्रिहेंशन डेवलप हो जाती है आ, कि वो सीक्वेंस को आइडेंटिफाई कर सकें, सीक्वेंस को रिटेन कर सकें और लॉजिकल सीक्वेंस को समझ सकें। आ, जब हम बच्चों के साथ किताबें पढ़ रहे होते हैं जिसके अंदर सीक्वेंसेस होते हैं, इवेंट्स आ रहे होते हैं वन बाय अनदर और जिसके अंदर एक ऑर्डर होता है, तो आपको पता ही होगा कि बच्चे आपसे ढेर सारे सवालात ही नहीं करते बल्कि वो ये भी बताते हैं कि आगे क्या होने वाला है, अब इस कहानी में ये हो जाएगा। इसको हम कहते हैं इन्फर करना या प्रेडिक्ट करना। तो it is a very good you know instinct कि बच्चे प्रेडिक्ट करें, ये उनकी एनालिटिकल थिंकिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसे मौके पे आप बच्चों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर सकते हैं, जैसे कि आप बच्चों को इनकरेज कर सकते हैं कि वो प्रेडिक्ट करें कि अब आगे क्या होने जा रहा है। तो उसके लिए आप बहुत छोटे छोटे क्वेश्चंस उनसे पूछ सकते हैं, जिन सवालों के जवाब बच्चे पिक्चर्स को देख के और पिक्चर्स में जो इलस्ट्रेशन है आ, उनके एक्सप्रेशंस को देख के उन सवालों के जवाब दे सकें, प्रिडिक्ट कर सकें कि आगे क्या हो रहा है। और ये जो प्रेडिक्शन होगी डेफिनेटली ये इन्फॉर्म्ड होगी, ये उन तस्वीरों में दी होगी कि अगले सफ़ों में क्या होने जा रहा है, मिडल में कहानी कैसे टर्न लेगी और एंड में क्या होगा।
इन इम्प्रूव कॉम्प्रिहेंशन, हमारी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स कौन सी हैं? हम कॉम्प्रिहेंशन स्किल में सेंटेंस कंस्ट्रक्शन लाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग लाते हैं, कंपेयरिंग लाते हैं, कंट्रास्टिंग लाते हैं, ड्राइंग कंक्लूजन्स लाते हैं, इन्फरिंग और मुख्तलिफ़ किस्म की और कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स जो हैं इसके अंदर आ जाती हैं। अब वही बात कि विजुअल्स आपको क्लूज़ देते हैं कि कहानी में क्या होने जा रहा है। सो, इसकी मदद से हम एक्चुअली जो नरेटिव है कहानी का उसको हम समझा सकते हैं और इजीली समझ सकते हैं। सो पिक्चर्स के अंदर ऐसे एक्सप्रेशंस होते हैं जो बुनियादी तौर पे कई दफ़ा कहानी में नहीं लिखे होते और बच्चे सिर्फ तस्वीरों से उन्हें कंपेयर करके बहुत ही आसानी से इन्फर कर सकते हैं, समझ सकते हैं, कॉम्प्रिहेंड कर सकते हैं। सो पिक्चर्स आपको एक कंटेक्सचुअल नॉलेज भी देती हैं जिससे हमें ये पता चल जाता है कि आगे क्या होने जा रहा है, और बच्चे उन चीज़ों को भी समझ पाते हैं जो कि एक्चुअली टेक्स्ट में नहीं दी होती पर तस्वीरों में दी होती हैं। आप हम सबको याद होगा कि हमारी फेवरेट फेवरेट पिक्चर बुक कौन सी थी। ज़ाहिर है वो वही होगी जो बहुत कलरफुल होगी, जो बहुत विविड होगी और जिसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग इलस्ट्रेशन होंगे, जो फ़नी होगी और जो आई कैप्टिवेटिंग होगी। और डेफिनेटली बच्चों को पहली फेवरेट बुक वही होती है जिससे उन्हें मोहब्बत हो जाती है और वो उसको रखते हैं because it's a very beautiful and interesting book. So ऐसी किताबों में इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि बच्चों को मोहब्बत पैदा होती है पढ़ने के लिए, दे लव टू रीड। वो अपनी फेवरेट पिक्चर बुक को बार बार बड़ों के पास लेके जाते हैं और कहते हैं कि इसे बार बार हमें पढ़ के सुनाएं। एक चीज़ इससे जो इम्पॉर्टेंट हमारे सामने आती है बार बार उनकी किताब लाना और उनको पढ़ना, कि इस तरीके से हम बच्चों को हेल्प आउट कर सकते हैं कि वो आपके साथ बैठे जब आप उसके साथ बुक को डिस्कस कर रहे हों, एनालाइज कर रहे हों और रीड आउट कर रहे हों, कि वो पूरी बुक आपके साथ ख़त्म करे। हो सकता है शुरू में बच्चे जल्दी उठ के चले जाएं, लेकिन आहिस्ते आहिस्ते बच्चे अपना पूरी बुक आपके साथ ख़त्म करेंगे और उसको एंजॉय करेंगे। सो स्टडीज़ ये कहती हैं कि वो किताबें जिनमें कम तस्वीर होती हैं और वो किताबें जिनमें बहुत तस्वीर होती हैं, बच्चों की किस चीज़ पे डिफरेंस लाती हैं। डेफिनेटली जो ब्राइट किताबें होती हैं बच्चे उन्हें पढ़ के बहुत खुश होते हैं और पिक्चर्स को देख के उनके साथ किताबों की अटैचमेंट जो होती है, उनकी पसंद जो होती है वो ज़्यादा होती है, बच्चे उसको एंजॉय करते हैं, उनकी इंगेजमेंट बढ़ जाती है और बच्चों को किताब की समझ भी बेहतर तरीके से आती है। अगली चीज़ हमारे सामने आती है कि किताबों के थ्रू, स्पेशली picture books के थ्रू सोशल इमोशनल लर्निंग कैसे हो सकती है। सो पिक्चर बुक के अंदर हम थीम्स देते हैं जिसके अंदर कुछ करेक्टर कुछ काम करके दिखा रहे होते हैं और डेफिनेटली वो काम जो होते हैं वो सोशल क्यूज़ होते हैं कि आपको सोसाइटी में कैसे चलना चाहिए, आपको दोस्ती में कैसे आगे बढ़ना चाहिए, आपको किसी की मदद कैसे करनी चाहिए, आपको अपनी लाइन में खड़े होकर अपनी बारी का इंतज़ार क्यों करना चाहिए। तो बच्चे इन तस्वीरों में ये चीज़ें देख के और कल्चरल वैल्यूज़ को समझ जाते हैं और वो अपने बिहेवियर में पॉजिटिवली इन चीज़ों को रिफ्लेक्ट भी करते हैं। पिक्चर्स बुक के अंदर कुछ हमारे कॉम्प्लेक्स थीम भी होते हैं जो हम बच्चों की एज के मुताबिक बहुत सिंपल तरीके से उन्हें कन्वे कर सकते हैं, जैसे फियर।
सैडनेस, चांस लेना, चैलेंज को एक्सेप्ट करना, चीज़ों को जाने देना, दोस्तियों को बढ़ाना और अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को जो है आप मज़ीद बेहतर करना। तो ये वो कॉम्प्लेक्स थीम है जो बच्चों को इतनी आराम से समझ नहीं आते, लेकिन सिंपल पिक्चर्स के थ्रू हम इनके क्लूज़ दे सकते हैं, इनकी फाउंडेशन बिछा सकते हैं। बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पे जब पिक्चर बुक में इंटरेस्टिंग खूबसूरत कैरेक्टर्स देखते हैं, उनके एक्सप्रेशंस देखते हैं, आ, उनके साथ जो कुछ हो रहा होता है वो देखते हैं, तो एक्चुअली वो उन कैरेक्टर से अपने आप को रिलेट करते हैं। वो ये समझते हैं कि ये कैरेक्टर कैरेक्टर नहीं है, ये वो खुद हैं। तो इस तरीके से बच्चे जो हैं वो पिक्चर बुक के साथ अपना कनेक्शन बनाते हैं। अगर पिक्चर बुक्स में इस किस्म के कैरेक्टर होंगे जिसके अंदर आप वेरिड आइडेंटिटीज़, रेसेस, कल्चर्स और एबिलिटीज़ को शो करेंगे, तो बच्चों के लिए, वैरायटी ऑफ बच्चों के लिए उन किताबों के साथ अपने आप को कनेक्ट करना बहुत आसान हो जाएगा।